आवी बाहौल में हम बिहार पे इसमक्त फोकस करेंगे सूत्र ये बता रहे हैं बिहार को लेकर की महागडवंदर में सीर्ट शेरिंग को लेकर कॉंग्रेस और आर्जेडी के बीच पे फस चुका है कॉंग्रेस ने बिगु सराय और कटिहार सीर पर भी दावा कर दिया है सूत्र ये बता रहे हैं कि कॉंग्रेस बिगु सराय से कनहया कुमार और कटिहार से तारीक अनवर को चुना लड़ाना चाहती है जबकि बेगु सराई से लेट तो कटेहा से आजजेडी का दावा है अब ये दोनों सीटे दरसल ऐसी है जिसके हिसाब से जो कॉंग्रेस पार्टी के दावेदार है कनहया और तारीक अनवर वो फिट बैटते हैं लेग उसराई वो जगह जहां पे हमेशा से लेरिन ग्राद कहा जाता है उसको और वहां लेफ्ट का दबदबा रहा है तो इस हैसाब से कनहया को मुफीद कॉंगर्स पार्टी मान दिये और तारीक अनवर सिम्वांचल से अगर उतरते हैं तो उनका अपना समिकरन होगा लेकिन इस भी स्तेजस्वी यादों का बयान भी सामने आ चुका है उसमें उन्हों ने समय आने पर वहां गडबंदल की भी सीटों के बटवारे के बारे में जानकारी देने की बात कही है तो वहीं बिहार सरकार में मंतरी और हम के संतोष कुमार सुमा ने कहा कि इंडिये के सीट बटवारे को फैसला भी जल्द हो जाएगा इस बार चौकाने वाले रिजल्ट आने वाला है बुला के बता दिया जाएगा कोई सवाल नहीं है सहित समय पर आप लोग को बता दिया जाएगा सिर्फ एलान बाकी है और हम समझते हैं कि 24-48 गंटे के बीच में एलान संभब है और हम लोग सम्मिल करके एक साथ जोएट पीची करके एलान करेंगे इसलिए इसमें कोई समस्या नहीं इसमीच उत्राखन की रिवाद करेंगे कॉंग्रिस को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रिस वधायक राचेंद्र भंडारी बीजेपी में शामिल हो चुके लोग सबाचुनाव की तारीकों खाइलान लेकिन कॉंग्रिस पार्टी अभी भी अपने विधायक को अपने नेताओ को संभाल नहीं पा रही है और बीजेपी हर उस सीट पर मंधन कर रही है जहां से उसको लगता है कि अगर जिताओ का इन इडिन दूसरे पार्टी में है तो वहां भी वो बाच्चित कर रही है एक पर फिरम बिहार की बात करेंगे बिहार में भी वही हाल है इंडिया घटबंदर में तमाम गाठे नसर आती है ऐसे में लोकसवा चुनाव की डगर कॉंग्रेस और उसके सयूगी दलुक ले थोड़ी मुश्किल नसर आती है झाल जनाव एक झाल ऑलाओा ह। प्या है यदिम्रेस और उसे आती है झाल और उसके साँ ज्सिऐस झाल झाल